हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने tecno Spark twenty Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन के साइड वाले पावर बटन को दबाए बिना आप अपने फ़ोन को restart कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन के साइड वाले पावर बटन को दबाए बिना फ़ोन को restart किया जा सकता है कैसे। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का सेटिंग का पेज ओपन करना है। सेटिंग के इस पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है, ये वाला, ये स्पेशल फंक्शन, स्पेशल फंक्शन पर टैप करना है। अब इसके अंदर आपको है ना पेज के नीचे आना है, तो पेज को ऊपर करेंगे तो नीचे आपको ये ऑप्शन दिखता है एक्सेसिबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी पे टैप करना है। अब इसके अंदर आपको जो है ना ये ऑप्शन मिल जाता है एक्सेसिबिलिटी मेन्यू, एक्सेसिबिलिटी मेन्यू पे टैप करना है तो आपका ये पेज आता है एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का। अब देखिए इस वाले पेज में एक्सेसिबिलिटी मेन्यू शॉर्टकट है ना, इस ऑप्शन पे आपको टैप करना है, इस ऑप्शन के ऊपर ही टैप करना है, ठीक है। तो आपका इस तरीके से पेज आता है। इस पेज में आपको नीचे अलाउ का ये ऑप्शन है, अलाउ पे टैप करना है तो आपका ये पेज आता है। इस पेज में देखिए दो ऑप्शन है, तो इन दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आपको ये पहला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, टैप एक्सेसिबिलिटी बटन है ना, इसके ठीक सामने वाले बॉक्स पे टैप करना है, तो बॉक्स में राइट टिक लग जाएगा। अब आपको नीचे की साइड है सेव, सेव का बटन टैप कर देंगे तो आपका ये जो बटन है ये वाला, ये ऑन हो जाएगा। और जैसे ये बटन ऑन होता है तो हमारे फोन की स्क्रीन पे देखिए सबसे नीचे ये जो एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का शॉर्टकट बटन है यहाँ पे ऐड हो जाता है, ठीक है ना, दिखाई देने लगता है। तो ये जो एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का शॉर्टकट बटन ये जो ऐड हुआ है ना, ये मोबाइल फोन की स्क्रीन के ऊपर सभी जगह आपको दिखाई देगा। ये देखिए कोने में दिखाई दे रहा है सबसे नीचे, ठीक है ना। तो इस बटन का आप यूज ना कभी भी किसी वक्त आप कर सकते हैं, ठीक है। तो देखिए इस बटन को आपको ना टैप करना है, जो एक्सेसिबिलिटी मेन्यू का शॉर्टकट बटन है इसे टैप करना है तो आपका पेज ओपन होता है। अब इस पेज को आप ना लेफ्ट और राइट कर सकते हैं क्योंकि इसमें आपको और भी ऑप्शन मिल जाते हैं, ठीक है। अब देखिए इस पेज में आपको ये ऑप्शन मिलता है, ये पावर का, पावर का ये ऑप्शन टैप करेंगे ना तो आपका इस तरीके से पेज ओपन होता है। अब देखिए इस पेज में restart का ये ऑप्शन है, restart पे आप उंगली से दबा के रखेंगे और उसे छोड़ देंगे फिर, तो इससे आपका मोबाइल फोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो गया, ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा, यानी कि आपका मोबाइल फोन जो है restart हो जाएगा। तो दोस्तों ये एक तरीका है मोबाइल फोन के साइड वाले पावर बटन को दबाए बिना फोन को restart करने का तरीका। तो आज के इस वीडियो में दी हुई जानकारी अच्छी लगी हो तो इस सेटिंग का यूज करके देखिएगा अपने फोन में।